हेलो फ्रेंड्स, मैं सावित्री आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel A one Z vlog में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको rawatpura dham पे ले जा रही हूँ, जो कि बहुत बड़ा इसका प्रांगण है और उसी की वजह से हम लोगों ने rawatpura dham के दो वीडियो बनाए हैं, जो कि पहला आपने देख लिया होगा, अगर नहीं देखा है तो आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, तो ज़रूर देखिएगा। और उसका दूसरा वीडियो आज आप देखेंगे। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपके लिए होने वाला है बहुत ही अलग और बहुत ही खास, तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों, और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं हम लोग rawatpura dham.
दोस्तों, आज का यह वीडियो rawatpura dham का दूसरा वीडियो है और यहाँ पे देखिए हमारे अरबदास मस्ती कर रहे हैं। दोस्तों ये देखिए, ये नव दुर्गा दर्शन, यानी यहाँ पे बहुत सारे मंदिर बने हुए हैं, लेकिन जो नवरात्रि में नौ देवियों के आप लोग दर्शन करते हैं, उन नौ रूपों का दर्शन आज हम आपको इस वीडियो में कराएंगे और उसके अलावा बहुत सारे मंदिरों के दर्शन भी कराएंगे। और ये देखिए हमारे अरबदांश को कितना मज़ा आ रहा है यहाँ घूमने में। ये है माता का मंदिर। ये देखिए सुंदर सुंदर मंदिर हैं और इन मंदिरों पर सुंदर बेलों द्वारा ये मंदिर सजाए गए हैं। ये तारा देवी माँ का मंदिर, ये काली माता का मंदिर, और इन मंदिरों में ये शीशे के गेट लगाए गए हैं। और इनकी सफाई के लिए यहाँ जो बच्चे संस्कृत विद्यालय में पढ़ते हैं वही लोग वही बच्चे इन मंदिरों की साफ सफाई करते हैं। ये देखिए कितनी सुंदर मंदिर है। ये स्कंद माता का मंदिर, ये सिद्धिदात्री माता का मंदिर, कुष्मांड माता का मंदिर, चंद्रघंटा माता का मंदिर, ब्रह्मचारिणी माता का मंदिर। और ये जितने भी मंदिर हैं सभी मंदिर क्रम से बने हुए हैं। जैसे कि आप रावतपुरा जब जाएंगे और दर्शन करेंगे तो एक एक करके आपको सभी मंदिरों के दर्शन मिलेंगे। और ये देखिए ये कितना सुंदर फव्वारा चल रहा है और ये दृश्य बहुत ही सुंदर लग रहा है। और ये पुष्करणी तालाब है, इसके जो पीछे आपको दिख रहा है वो मेन मंदिर और पुराना मंदिर है।
लोग यहाँ पे जब दर्शन करने आते हैं तो इसी मंदिर के दर्शन करते हैं, क्योंकि ये यहाँ का पुराना मंदिर है। और यहाँ पे देखिए ये कितने सुंदर मंदिर बनाए गए हैं, क्रम से बनाए गए हैं। ये पुष्करणी तालाब है। इस तालाब में बहुत सारी मछलियाँ हैं और जो लोग भी यहाँ पे दर्शन करने आते हैं वो इन मछलियों को दाना खिलाते हैं और भगवान से अपनी मनोकामना को पूरी करने की प्रार्थना करते हैं। दोस्तों ये यहाँ पे इस तालाब का पानी भी देखिए हरा हो गया है। और देखिए दोस्तों ये मेन मंदिर है, इसके पीछे जो बड़ा वाला मंदिर है वो राम जानकी मंदिर है, उसे राम दरबार भी कहते हैं। और यहाँ पे काफ़ी घंटियाँ टंगी हुई हैं। देखिए यहाँ पे जिन लोगों की मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं वो लोग यहाँ पे घंटी और ये पालने चढ़ाते हैं। और यहाँ पे देखिए हमारे अरबदांश को घंटी बजाने में बहुत मज़ा आ रहा है और ऐसा लगता है कि वो इस घंटी को खींच के घर पे ले जाएगा। और यहाँ इस मंदिर में स्वच्छता का विशेष ध्यान रखा जाता है। और ये एक और मंदिर भगवान बुद्ध जी का मंदिर, ये कृष्ण भगवान जी का मंदिर, ये राम जी का मंदिर, ये परशुराम जी का मंदिर, ये वामन भगवान जी का मंदिर, ये नरसिंह भगवान जी का मंदिर। दोस्तों यहाँ पे विष्णु जी के सभी अवतारों की मंदिर आपको मिलेंगे, जैसे कि ये है कच्छप भगवान जी का मंदिर, ये है मत्स्य भगवान जी का मंदिर। और यहाँ देखिए चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है। ये गौरी कुंड है और इस गौरी कुंड पे ये जाल डला हुआ है क्योंकि यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे आते हैं, खेलते हैं, इसलिए उनकी सुरक्षा को देखते हुए ये जाल डाला गया है। ये श्रीनिवासा मंडपम है। यहाँ पे रामलीला और भागवत का आयोजन किया जाता है। और ये देखिए कितना सुंदर दृश्य है। और यहाँ पे जो आपको बोर्ड दिखाई दे रहे हैं इनमें बहुत सुंदर सुंदर विचार लिखे हैं, अच्छे अच्छे लोग विचार लिखे हुए हैं जिनको पढ़ के आपका मन बहुत ही प्रसन्न हो जाएगा। और ये मेन मंदिर है यहाँ का। मेन मंदिर के पास देखिए आप ये पेड़ लगे हुए हैं, क्रम से लगे हुए हैं।
ये राम जानकी मंदिर है और यहाँ पे काफ़ी हरियाली है, आप देख सकते हैं। ये बद्री विशाल जी का मंदिर। और दोस्तों ये जो जितने भी मंदिर हैं यहाँ पे, वो सारे मंदिर लाल राजस्थानी पत्थर से बनाए गए हैं। ये देखिए, ये जो शिव जी की मूर्ति बनाई जा रही है, इसकी लागत लगभग ग्यारह करोड़ रुपए है। दोस्तों आज का ये वीडियो कैसा लगा हो, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you, thanks for watching, bye bye.